हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। SARLA BIRLA GROUP OF SCHOOL से vacancy आई है जिसमें फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। NTT, PRT, TGT, special educator की vacancy है। इससे पहले जो vacancy आई थी birla ग्रुप ऑफ पिलानी से वो अलग थी और ये vacancy अलग है, SARLA BIRLA GROUP OF SCHOOL। इसके अंतर्गत बिरला विद्या निकेतन से vacancy है। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है और ऑनलाइन ही आवेदन करना है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगी कौन-कौन से कॉलम आपको ज़रूरी है फिल करना, जिनके बगैर आप लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे, आपका फॉर्म ही सबमिट नहीं होगा। ठीक है, तो ध्यान से देखना है वीडियो। न्यूज़पेपर में भी जो है इन्होंने विज्ञापन पब्लिश किया है। तो सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोगों को आना है। सबसे ऊपर vacancy सेक्शन है, Birla Vidya Niketan SARLA BIRLA GROUP OF SCHOOL। इस vacancy सेक्शन पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं, job टाइटल में किन किन पोस्ट में vacancy आई है डिटेल में इंफॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर मिलेगी और अप्लाई करने के लिए भी अलग-अलग आप लोगों को डिटेल्स पर क्लिक करना है। ठीक है, TGT, PRT, pre primary teacher, special educator. तो प्री प्राइमरी टीचर इसमें ही देख लेते हैं, एक देख लेते हैं, बाकी जो है आप समझ ही जाएंगे। डिटेल पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर अप्लाई करने का ऑप्शन आ गया, अप्लाई ऑनलाइन, और डाउनलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, वही नोटिफिकेशन जो कि न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ है और यही इन्होंने ऑफिशियल वेबसाइट पर डाल दिया है। ये इस तरीके का नोटिफिकेशन है, Birla Vidya Niketan, Pushp Vihar, sector 4, new Delhi. तो job लोकेशन न्यू दिल्ली ही है। दिल्ली से काफ़ी vacancy आ ही रही हैं। यहीं पर आप लोगों को job करना होगा। बिना अनुभव के भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर एक्सपीरियंस है तो ऐसे कैंडिडेट को प्रेफरेंस मिलेगी। टीजीटी के लिए जो बीएड वाले कैंडिडेट हैं टीजीटी के लिए अप्लाई करें, इंग्लिश एंड योगा। इसमें सीटेट जो है वो कंपलसरी भी नहीं है। पीआरटी के लिए English, Hindi, maths and EVS, तो इसमें प्राइमरी लेवल का डिप्लोमा या डिग्री वाले अप्लाई करेंगे। अभी सीटेट अगर इन्होंने मांगा होता तो यहाँ पर जो है लिखा होता। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए बीएड आपका ज़रूरी है, ऐसे ही पीआरटी के लिए आपका प्राइमरी लेवल का डिप्लोमा डिग्री ज़रूरी है। स्पेशल एजुकेशन वाले स्पेशल एजुकेटर के लिए अप्लाई कर लेंगे और NTT वाले प्री प्राइमरी असिस्टेंट टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सब्जेक्ट आप देख लें कैसे अप्लाई करना है। 7 दिन के अंदर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। आज 9 सितंबर है और 9 सितंबर के आगे के 7 दिन तक अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, date मैंने आपको बता दी। अब मैं बता देती हूँ आप लोगों को कैसे जो है अप्लाई करना है। तो यहाँ पर प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए ही जो है एक ही जो है मैं आप लोगों को बता देती हूँ। अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर लें।
ये जो आ गया एप्लीकेशन फॉर्म, इसमें यहाँ पर लिखा है note all marked star field are mandatory. तो जिन पर स्टार लगा हुआ है इनको फिल करना ज़रूरी है, ठीक है। अभी पोस्ट अप्लाइड फॉर, किस अप-, अ, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो सिलेक्ट सम ऑप्शन, जैसे प्री प्राइमरी असिस्टेंट टीचर, क्योंकि हमने उसे ही ओपन किया है। आपका फुल नेम क्या है तो यहाँ नेम डाल देंगे। प्रेजेंट एड्रेस क्या है आपका, ये आपको डालना है। इसमें आपको दोबारा से इसमें लिखा है name can not be blank, ठीक है, ब्लैंक नहीं छोड़ना है। फिर उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है, आधार नंबर डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है। बस ये जो है स्टार लगा हुआ है ये आपको फिल करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर दोबारा से मोबाइल नंबर डाल देंगे, date ऑफ बर्थ डाल देंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर देखें सैलरी आपको यहाँ पर मेंशन करनी है, कितनी सैलरी आप एक्सपेक्ट करते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं, आपको कोई आइडिया नहीं है, आप इसको ब्लैंक छोड़ दें, यहाँ पर स्टार नहीं लगा हुआ है, इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। अगर आप कहीं पर पहले पढ़ा रहे हैं और आपको जो है वहाँ पर थर्टी थाउजेंड सैलरी आप ले रहे थे, तो यहाँ पर आप जो है thirty five, thirty six, thirty seven, ठीक है, ऐसे जो है, क्योंकि प्री प्राइमरी टीचर्स की vacancy है तो यहाँ पर आप डाल लें। और फादर मदर डिटेल, यहाँ कोई जो है स्टार नहीं है। लैंग्वेज नॉन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, इसे फिल कर लेंगे, ठीक है। इसे आपको ज़रूरी है क्योंकि क्वालिफिकेशन तो आपको फिल करना कंपलसरी है। उसके बाद एक्सपीरियंस जो है इसको ब्लैंक छोड़ दें, आप अनमैरिड हैं, मैरिड हैं, इसको छोड़ दें। Reference name, other information attachment, ये आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है और उसके बाद सबमिट करना है, ठीक है। तो मैंने आपको सारे बता दिए हैं। इस तरीके से जो है आप लोगों को प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं करें, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए करें, प्री प्राइमरी टीचर्स और स्पेशल एजुकेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने न्यूज़पेपर में देख लिया है तो आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएँ, गूगल पे आप सर्च कर लें W W W dot B I R L A Birla dot A C dot in, ठीक है। सबसे ऊपर vacancy सेक्शन पर क्लिक कर लेंगे और ये पेज ओपन हो जाएगा। जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहेंगे यहाँ पर आप क्लिक कर लें।